हे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी दोस्त, आपकी होस्ट शाजिया। मैं वेलकम करती हूँ आप सबका अपने channel cook daily with Shazia में। आज मैं अपने दोस्तों के लिए लेकर आई हूँ Ramadan Special Potato Balls की रेसिपी, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार है और बनाना बहुत आसान है। सच में इतनी मज़े की ये रेसिपी होती है कि बयान नहीं कर सकते। अगर आपने बनाई तो आपको भी सच में बहुत पसंद आने वाली है। एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करें। इतनी क्रिस्पी बनती है कि बयान ही नहीं कर सकते इसको, और इतनी मज़ेदार होती है। बिल्कुल सिंपल, कम मसालों के साथ बहुत ही यम्मी रेसिपी है ये। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी इसके फ़ैन हो जाएंगे अगर आपने बनाया तो। और चूँकि इसके अंदर मसाले बिल्कुल भी नहीं होते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही यम्मी और हेल्दी रेसिपी है। चलिए तो झटपट हम स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को। क्रिस्पी potato balls बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो आलू लिए हैं, उनको अच्छी तरीके से पील कर लिया और ये पीलर की हेल्प से हम इसको स्ट्रिप्स में काटेंगे। इस रेसिपी में इस प्रोसेस को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके स्ट्रिप्स अच्छे कटेंगे तो आपके potato, potato balls ऑटोमेटिकली अच्छे बनेंगे। अगर आपसे पीलर से स्ट्रिप्स को काटने में दिक्कत हो रही है तो कोई भी आप स्टिक लेकर के पोटैटोज़ के ऊपर या आलूओं के ऊपर फंसा लें और उसके बाद स्ट्रिप्स काटें। बहुत ही आसानी के साथ सारे आपके स्ट्रिप्स कट जाएंगे और बहुत ही जल्दी आपके सारे स्ट्रिप्स रेडी हो जाएंगे। और जैसे ही हमारे सारे स्ट्रिप्स परफेक्टली कट जाएंगे सारे, हम इनको अच्छी तरीके से बोल में ट्रांसफ़र करके दो तीन पानी से परफेक्टली और अच्छी तरीके से धोएंगे, जिससे इनका सारा स्टार्च निकल जाएगा और परफेक्ट से आपके potato balls रेडी होंगे और बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं इसकी हेल्प से। दो से तीन बार इनको अच्छी तरीके से धोने के बाद हम इनको एक स्ट्रेनर के ऊपर रख देंगे, जिससे इनका सारा पानी ड्रेन हो जाए और ये परफेक्टली थोड़े ड्राई हो जाएं। और जैसे ही इनका पानी ड्रेन हो जाएगा और ये थोड़े ड्राई हो जाएंगे, हम इनको बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। और बोल में ट्रांसफ़र करने के बाद हम इनमें जितने हमारे मसाले ऐड करने हैं हम वो ऐड कर लेंगे। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे हाफ चम्मच नमक। नमक आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में हम इसके ऐड करेंगे एक चम्मच origano, क्वार्टर टी स्पून हम इसमें ऐड करेंगे chaat masala. वैसे इसमें chaat masala ज़्यादा नहीं है, लेकिन हमें चटपटे और चटकारे वाली जो फ्लेवर डालना है उसके लिए chaat masala बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अगर नहीं डालना चाहते तो उसको स्किप कर सकते हैं। आधा चम्मच हम यहाँ पर यूज़ करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च, chilli flakes. ये potato balls की रेसिपी इतनी सिंपल है और इतनी मज़ेदार ही है ये खाने में कि क्या कहा जाए इसके बारे में। सच में एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करें इस रमज़ान में, आपको बहुत मज़ा आएगा और आपके बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगी ये रेसिपी। साथ में हम यहाँ पर ऐड करेंगे तीन से चार चम्मच cornflour के। बस क्या करना है, हमें इनको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। जैसे ही हम इसको दो मिनट के लिए मिक्स करेंगे, आलू अपना पानी दोबारा से छोड़ने लगेगा। हमें बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसी के अंदर ही इनको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और छोटे-छोटे बॉल्स हाथों से दबा करके इनके बनाएंगे। और अगर आप इसके अंदर मेरी तरह देसी तड़का डालना चाहते हैं तो आधा चम्मच लहसुन का पाउडर ज़रूर डाल दें, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है इसके अंदर डालने से। ये वैसे ये optional है, अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो उसको स्किप कर सकते हैं। अब परफेक्टली हम इनको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से और छोटे-छोटे बॉल्स के अंदर दबा दबा के लड्डुओं की तरह शेप देंगे।
जैसे ही हमारा एक लड्डू अच्छे तरीके से बाइंड हो जाएगा, आपको अंदाज़ा मिल जाएगा कि उसी शेप में आपको उसी साइज़ के सारे लड्डू एक बराबर बना लेने हैं और साइड में करके पहले तैयार कर लेने हैं। उसके बाद ही हम इसको फ्राई करेंगे। जब हमारे सारे लड्डू अच्छी तरीके से तैयार हो जाएंगे तब हम एक साइड तेल गरम करेंगे और इसके अंदर इसको फ्राई करना स्टार्ट कर देंगे। इतनी सिंपल रेसिपी है लेकिन इतनी मज़ेदार है कि सब बच्चे और बड़े सब शौक से खाते हैं, तो बना करके भी मज़ा आ जाता है। देखिए मैंने सिंपल दो आलूओं में बनाया है लेकिन इतने सारे बॉल्स हमारे तैयार हो गए हैं। अब हम एक साइड तेल गरम करेंगे अच्छे तरीके से और तेल हमारा बिल्कुल तेज़ गर्म होना चाहिए क्योंकि ये अंदर तक पकेंगे और अच्छी तरीके से आलूओं को पकाना है तो तेल का तेज़ गर्म होना बहुत ज़रूरी है। और जैसे ही हमारा तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा हम अपने सारे potato balls को एक एक करके इसके अंदर ऐड कर देंगे और तेज़ आंच के ऊपर ही हम इसको पकने देंगे। स्टार्टिंग में एज़ यूजुअल हमें चम्मच का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। जैसे ही हमारा नीचे की कोटिंग तैयार हो जाएगी तब हम उसको धीरे धीरे टर्न करेंगे। मैंने कहा ना आपको ये जितनी सिंपल है उतनी ही मज़ेदार और इतनी आसानी के साथ बनने वाली रेसिपी है कि आप इसको अपने किटी पार्टीज़ हो या छोटी मोटी गेट टुगेदर हो उसमें भी रखेंगे ना, सभी को ये बहुत पसंद आने वाले snacks हो जाएगा। ये आपका बहुत ही इजी वे में बनने वाला snacks है। एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद मुझे फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ जाए तो मेरी रेसिपी को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। इनको फ्राई करने के टाइम पे हमें सिर्फ इस चीज़ का ख्याल रखना है कि इनको हमको बार बार चलाते रहना है ताकि ये एक तरफ से लाल ना हो जाए। सिर्फ अगर हम बार बार इनको टर्न करेंगे कि चारों तरफ से बराबर पकेंगे और अच्छी तरीके से अंदर तक ये क्रिस्पी होंगे। इसी चीज़ का बस हमें ख्याल रखना है। बार बार अगर हम टर्न करेंगे चारों तरफ से ये इवनली बराबर पकेंगे और अच्छी तरीके से क्रिस्पी होंगे अंदर तक। और जब ये अच्छी तरीके से क्रिस्पी फ्राई होके निकलेंगे ना तो इसकी ज़बरदस्त आपकी क्रिस्पीनेस होगी कि बयान नहीं कर सकते और फ्लेवर तो आप पूछिए ही मत। जब आप इसको फ्राई कर रहे होंगे तभी इसकी खुशबू दूर दूर तक जा रही होगी। जो इसके अंदर origano और chilli flakes हमने डाले हैं ना उसकी खुशबू भी बहुत ज़बरदस्त आती है। तो बस अब सोचना किस बात का है, इतनी सिंपल और इजी रेसिपी है तो क्या आप सोच रहे हैं, जल्दी से उठिए और ट्राई करिए ये रेसिपी। देखा आपसे बात करते करते हमारे सारे क्रिस्पी potato balls हो गए हैं रेडी। अब हम इनको करेंगे प्लेटिंग। मैंने कहा था ना आपको कि ये झटपट से फटाफट बनने वाली आपकी रेसिपी है, एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करके देखिए। बहुत इजी रेसिपी है, बच्चों के लंच बॉक्स में भी दीजिए, बहुत परफेक्ट snacks हैं बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी ये। चलिए इसी बात पे अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और सब्सक्राइब करने के बाद आपको पता है ना कि क्या करना है, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करना है जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियोज़ की अपडेट आप तक मिलती रहेगी। टिल then आपकी दोस्त आपकी होस्ट आपसे विदा चाहती है। फिर इंशाल्लाह नई नई वीडियोज़ और नई नई रेसिपीज़ के साथ आपसे मुलाकातें होती रहेंगी। तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में बहुत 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 याद रखिए। अल्लाह हाफिज़। Enjoy your potato balls.